बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सीखेंगे कि हम यूज़र से दो नंबर्स को किस तरीके से इनपुट लेंगे और उन्हें कैसे दो variables के अंदर सेव करेंगे, दोनों को जमा करेंगे, सम करेंगे और स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो आज का टारगेट है, जो हम intel के 8086 की Assembly language के अंदर जो हम प्रोग्राम लिखेंगे, उसमें हम सबसे पहले एक मैसेज प्रिंट करेंगे, एंटर फर्स्ट नंबर, यूज़र से इनपुट लेंगे और उसको सेव करेंगे। फिर हम एक दूसरा वेरिएबल लेंगे, दू, दूसरा एक मैसेज प्रिंट करेंगे, इनपुट लेंगे, उसको एक एक दूसरे वेरिएबल के अंदर सेव करेंगे। मिसाल के तौर पे अगर हम इस टू को नम वन वेरिएबल में सेव करते हैं और इस थ्री को नम टू वेरिएबल में सेव करते हैं और उसके बाद फिर हम इन दोनों variables को ऐड करेंगे और स्क्रीन के ऊपर उसका सम डिस्प्ले करवाएंगे। तो intel के 8086 microprocessor की Assembly language के लिए जो Assembly language लिखनी है और इसको कंपाइल करना है, उसके लिए हम इमुलेटर 8086 को इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले कोड लिखने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे फोर डॉट्स लगाएंगे। पहले डॉट के आगे लिखेंगे dot model small dot stack hundred H dot data और डॉट कोड। कोड में आके हम लिखेंगे main proc main end P end main. ये जो हमने मेन प्रोसीजर बनाया है, इसके अंदर हम दो लाइनें लिखेंगे। मूव करें ए एक्स रजिस्टर के अंदर at data, data segment register को हम इनिशियलाइज करवाएंगे। मूव करें डी एस के अंदर ए एक्स की वैल्यू, और लास्ट ही लास्ट लास्ट पे हम प्रोग्राम को टर्मिनेट करने के लिए प्रॉपरली जो हमें हमें रिसोर्सेज मिले हैं उसको प्रॉपरली हम वापस करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम जो दो लाइनें लिखेंगे ए एच में four C H int twenty one H. अब हम ये वो एरिया है, ये वो एरिया है जहां पे हम बाकी का सारा अपना प्रोग्राम की लॉजिक लिखेंगे। ये वो जगह है जहां पे हम अपने variables बनाया करेंगे। तो बेसिकली जब भी आपने intel के 8086 की assembly के अंदर, intel के 8086 की assembly का कोड लिखना है, तो आपको सबसे पहले ये मेन, ये स्ट्रक्चर आपको बनाना जरूरी है। ये आपने स्ट्रक्चर बना लेना। सारे के सारे variables यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। मैं यहाँ पे एक मैसेज बनाता हूँ, स्ट्रिंग बनाता हूँ, message one define byte, enter first number, and पे डॉलर डालते हैं। इसी तरह एक और मैसेज मैं बना लेता हूं, message two define byte enter second number dollar end पे। डॉलर इस बात को शो करता है कि ये हमारी स्ट्रिंग एंड हो गई है। फिर मैं एक वेरिएबल बनाता हूं num define byte question mark, इसको हम num वन कह लेते हैं, और एक और वेरिएबल बनाते हैं num two define byte question mark, और एक और वेरिएबल बनाते हैं sum define byte question mark. सबसे पहले हमने मैसेज वन को प्रिंट करना है। मूव करें ए एच रजिस्टर में फंक्शन नंबर नाइन, मूव करें डी एक्स रजिस्टर के अंदर ऑफसेट एड्रेस मैसेज वन का, इंटरप्ट ट्वेंटी वन एच, यानी इक्कीस नंबर वाला जो बॉक्स है उसके अंदर से फंक्शन नंबर नाइन को हमने बेसिकली कॉल करना है। और फंक्शन नंबर नाइन की इंटरप्ट, इंटरप्ट का मतलब होता है रुक जाओ, रुक जाओ, अगली लाइनों को नहीं अभी चलाना, अगला कोड नहीं चलाना है, बल्कि क्या करें, फंक्शन कॉल करें। तो कौन सा इंटरप्ट है, twenty one H, DOS disk operating system के जो बिल्ट इन प्रोवाइडेड कोड है उनमें से जो पहले से प्रोवाइड किए हुए फंक्शंस हैं उसमें से फंक्शन नंबर नाइन को बेसिकली हमने कॉल करना है। और फंक्शन नंबर नाइन की रिक्वायरमेंट है कि अगर फंक्शन नंबर नाइन क्या करता है, स्ट्रिंग प्रिंट करता है, इसे सिर्फ हमने डीएक्स के अंदर जोन सी स्ट्रिंग प्रिंट करनी है उसका ऑफसेट एड्रेस डीएक्स में इसको प्रोवाइड कर देना। बाकी ये सारी की सारा ये, ये इतनी तीन लाइनों का कोड ये पूरा मैसेज स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करेंगे। ये मैसेज डिस्प्ले करते ही हमने मूव करें एच में function number one, function number one single character को इनपुट लेता है, इंट ट्वेंटी वन है जो फंक्शन को कॉल कर दें। और आपको पता है कि जैसे ही जब भी आप फंक्शन कॉल करते हैं तो जो इनपुट आएगी वो हमेशा, अगर आप कीबोर्ड से टू प्रेस करते हैं तो थर्टी टू हेक्स आस्की वैल्यू किधर आएगी, ए एल रजिस्टर में। यहां पे हम एक लाइन ये लिखेंगे जो कि क्या करेगी, ये लाइन क्या करती है, ये बेसिकली जैसे ही इनपुट, जैसे ही इनपुट आएगी कीबोर्ड से एक बटन प्रेस होगा तो वैल्यू ए एल में आती है। तो ये, ये वाली लाइन क्या करती है, ए एल की वैल्यू नम वन रजिस्टर के अंदर सेव करवाएगी। तो अभी तक हमने स्क्रीन पे एक मैसेज प्रिंट किया और उसके बाद हमने एक इनपुट लिया और जो आंसर आएगा उसको हमने नम वन वेरिएबल के अंदर सेव करवाया। यहां तक हम अपने कोड को पहले चला के देखते हैं, रन करें, ये देखें enter first number, cursor blink हो रहा है, वेटिंग फॉर इनपुट। अब हम जैसे ही मैं अगर फोर प्रेस करता हूं तो आप देखेंगे फोर प्रेस किया तो फोर क्या वाकई वेरिएबल वन में चला गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नम वन है इसके अंदर क्या वैल्यू पड़ी हुई है, 34, ये 34 हेक्स, हेक्सा में। अब आप कहेंगे सर आपने तो 4 प्रेस किया है तो ये 34 क्यों गया है? तो हमें पता है कि 4 जब हम कीबोर्ड से कोई भी करेक्टर, कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो उसके बदले एक सिग्नल जाता है जिसे हम आस्की कहते हैं। तो 4 प्रेस किया तो बैक एंड पे 34 जाता है, 34 हेक्स। फिर इसी तरह से अब हमने नेक्स्ट लाइन के ऊपर, नेक्स्ट लाइन पे जाना है, तो नेक्स्ट लाइन का अगर हम नेक्स्ट लाइन का कोड अगर हम लिखते हैं तो उसके अंदर हमने मूव करें एच में फंक्शन नंबर 2, मूव करें डी एल के अंदर, ये हम दो करेक्टर्स को प्रिंट कर रहे हैं, न्यू लाइन और लाइन फीड, इसको हमने प्रिंट करना है। तो एंटर के बदले दो चीजें होती हैं, लाइन फीड और न्यू लाइन। तो zero D H int twenty one H, move करें एच में फंक्शन नंबर 2, मूव करें डी एल के अंदर zero A H int twenty one H. ये छह लाइनें हैं कोड की, ये स-, ये जो, ये जो छह लाइनें हैं हमारे पास, इसके बदले स्क्रीन के ऊपर क्या होता है, एंटर प्रिंट होता है, मतलब नेक्स्ट लाइन के ऊपर जाता है। अब हम चाहते हैं कि एक और मैसेज स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करें, तो दूसरा मैसेज हमने जो स्क्रीन पे प्रिंट करना है, हम कहेंगे मूव ए एच में फंक्शन नंबर 9, मूव करें डी एक्स के अंदर ऑफसेट एड्रेस मैसेज 2 का, और साथ ही साथ फंक्शन कॉल करेंगे। फंक्शन कॉल करने के फौरन बाद हमने इनपुट लेनी है, मूव करें ए एच में फंक्शन नंबर 1 इंट 21 एच और मूव करें नम 2 के अंदर ए एल की वैल्यू। यानी इसमें अब ये देखें ये हो क्या रहा है, अभी तक जो मैंने कोड लिखा है, पहले, पहले एक मैसेज प्रिंट होगा, उसके बाद इनपुट लेके उसे नम 1 में सेव करेंगे, नेक्स्ट लाइन के ऊपर जाएगा, नेक्स्ट लाइन के बाद एक मैसेज, मैसेज 2 प्रिंट होगा, एंटर योर सेकंड नंबर, और उसके बाद फिर इनपुट लेंगे और वो नम 2 के अंदर जाएगी। तो यहाँ तक जरा इसको चला के देखें क्या वाकई चलता है, रन करें, स्टेप बाय स्टेप चला के देखा करें कोड को। अब मैं यहाँ पे 3 प्रेस किया और फिर मैंने 5 प्रेस किया, तो आप देख सकते हैं पहली लाइन में 3, उसके बाद नेक्स्ट लाइन आया और उसमें उसने कहा एंटर सेकंड नंबर, तो मैंने 5 प्रेस कर दिया। तो आप देख सकते हो, आप देख सकते हो वार्स में जाके नम 1 के अंदर 33 हेक्स पड़ा हुआ है और नम 2 के अंदर 35 हेक्स पड़ा हुआ है। अब हमने इन दोनों को नम 1 और नम 2 दोनों को जमा करके सम के अंदर सेव करना है। तो ये काम करने के लिए हम क्या करते हैं, हमें पता है कि हम ऐसा नहीं कर सकते, ऐड नम 1 कॉमा नम 2, ये दो variables को हम ऐड नहीं कर सकते। तो अगर दो variables को ऐड नहीं कर सकते तो ये तो काम कर सकते हैं ना, एक टेम्परेरी रजिस्टर के अंदर नम 1 की वैल्यू लेके आए और इस तरह से, यानी नम 1 की वैल्यू डीएल में आ जाए, डीएल और नम 2 दोनों को ऐड करेंगे और आंसर फिर किधर जाएगा, डीएल में, और फिर हम मूव करेंगे सम के अंदर डीएल की वैल्यू। तो सम के अंदर हमारे पास डीएल की वैल्यू आ जाएगी। अब इसके बाद हमने दोबारा से मैसेज प्रिंट करना है, मैसेज नंबर 3, मैसेज 3 प्रिंट करना है, बल्कि उससे पहले हमने नेक्स्ट लाइन के ऊपर जाना है। हम यहाँ से ये सारा कोड यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, यानी सम कर, सम करने के बाद हमने नेक्स्ट लाइन पे जाना है, नेक्स्ट लाइन का कोड, फिर इस दफा मैसेज 3 प्रिंट करना है और साथ ही साथ मैसेज 3 प्रिंट करने के बाद जो सम के अंदर वैल्यू पड़ी हुई है वो भी हमने स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करनी है। मूव करें डीएल रजिस्टर के अंदर, अ, सम की वैल्यू इंट 21H। तो ये कुछ हमने कोड लिख के देखा है, हम इसको चला के देखते हैं क्या यह वाकई चलता है। यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ रहा है, कह रहा है मैसेज 3, मैसेज 3 आपने बनाया नहीं, तो हम मैसेज 3 भी यहाँ पे बना लेते हैं। मैसेज 3 डिफाइन बाइट, उसमें हमने कहना था योर सम इज, ये हमारे पास मैसेज था, ये बनेगा। मैसेज जब भी बनाते हैं एंड पे बताने के लिए कि मैसेज खत्म हो गया, डॉलर का साइन लाजमी है। अब हम इसको जरा इमुलेट करके चला के देखते हैं, रन करें तो आप देखेंगे मैंने प्रेस किया 3, फिर मैंने प्रेस किया 2, तो जैसे मैंने 3 और 2 प्रेस किया तो आंसर आया योर सम इज ई। इसकी क्या रीजन है? इसकी रीजन ये है कि अगर हम अपने वार्स वेरिएबल में जाके देखें तो हमारे पास नम 1 में क्या वैल्यू थी, 33 हेक्स, नम 2 में क्या वैल्यू थी, 32 हेक्स, दोनों को जमा किया तो आंसर क्या आया, 65 हेक्स। 65 हेक्स को जब मैं डीएल रजिस्टर में डाल के स्क्रीन, स्क्रीन को भेजूंगा तो स्क्रीन 65 हेक्स को एक आस्की कंसीडर करेगी। और हमें पता है अगर हम यहां से आस्की कोड्स में जाएं तो हमें पता है कि 65 हेक्स, ये देखें 65 हेक्स के बदले स्क्रीन पे क्या प्रिंट होता है, ई। तो ये तो काम गलत हो गया। तो हमने, हमने बेसिकली अब करना क्या है, इसमें मॉडिफिकेशन जो असल जो इस वीडियो का हासिल है वो ये है कि जब भी इनपुट लेते हैं तो उसको करेक्टर से नंबर बना के सेव करते हैं। तो यहाँ पे हम जाते हैं, ये इनपुट थी, इसको मैं सेव करने लगा था। तो आपने जब भी देखे ना, जब भी इनपुट लेनी है तो उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है एएल में से 30 हेक्स माइनस करके। फिर यहाँ पे आप इनपुट ले रहे हैं तो आपने सब्ट्रैक्ट करना है एएल में से 30 हेक्स। और जब आपने, जब आपने डिस्प्ले करने लगा है, जब आपने डिस्प्ले करने लगना है तो उस वक्त आपने, आ, अगर मैं आपको इसको दिखा सकूं चला कर जरा एक दफा देख लें। अब आप देखेंगे, अब आप यहाँ पे साथ साथ variables को देखें। मैंने अभी कुछ नहीं प्रेस किया, मैंने प्रेस किया फाइव, मैंने प्रेस किया फाइव, तो इस दफा नम वन के अंदर थर्टी फाइव नहीं किया, थर्टी एक्स माइनस किया तो फाइव गया। अगला इनपुट ले रहा है, मैं कहता हूं सिक्स, सिक्स किया तो वार्स भी आप देखेंगे नम वन में फाइव, नम टू में सिक्स, दोनों को जमा करें तो क्या आंसर आता है ग्यारह, जो कि ये क्या है बी, यानी इस दफा हमारे पास आंसर बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। लेकिन चूंकि अब, अब अगर हम इसको दोबारा देखें, रन करें, मैं कहता हूं थ्री, मैं कहता हूं अभी हम जो ये प्रोग्राम लिख रहे हैं ना, ये लेस देन टेन, हमारा सम लेस देन टेन होगा तो ये अभी सिंगल करेक्टर के लिए काम हो रहा है। थ्री और फोर अगर हम करते हैं तो आप variables में जाके देखें तो इस वक्त आपका आंसर बिल्कुल ठीक आया हुआ है। लेकिन ये सम के अंदर सेवन है, अगर आप सेवन को स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करना चाहते हैं तो सेवन की आस्की होनी चाहिए थर्टी सेवन हेक्स। तो क्या करेंगे इस काम को करने के लिए, हम जब भी डिस्प्ले करने लगेंगे, डिस्प्ले करने से पहले ऐड करेंगे सम के अंदर थर्टी हेक्स। तो अब हम जरा इसको चला, यानी आपने करना क्या है, इनपुट लेते हुए variables में से थर्टी हेक्स माइनस करके सेव करना है, सारी कैलकुलेशन करके एक करेक्टर को जब स्क्रीन पे दिखाने लगे तो उसको नंबर से करेक्टर बनाने के लिए थर्टी हेक्स ऐड करके डिस्प्ले करवाना है। तो अब हम इसको अपने प्रोग्राम को चला के देखते हैं। मैंने थ्री प्रेस किया, फिर मैंने फाइव प्रेस किया, तो थ्री और ये हमारा आंसर आ गया, योर सम इज एट।